तो जो हमारा TCC एक्षेंज है ठीक है उसका जितना भी कोईन है हम उस कोईन को लेंडिंग वेबसाइट पे लेके जाएंगे एक तरी किसे ट्रांसफर करेंगे लेंड करेंगे और किसी चीज को ट्रांसफर करना इधर से उदर करना ठीक है तो यह कुछ फस्ट व्यू है यानि कि जो वेबसाइट है उसका जो डॉमेंड नेम है वो बल्क कर दिया दिखाई नहीं दे रहा है उसके बाद में यूजर नेम से बने गाई है सिस्टम तो यूजर नेम डालना उसके बाद एमेल इडी पासवार्ड ठीक है और मतलब ट्रांजिक्शन पासवार्ड जो भी जो कितने बन चुके हैं आपका मोबाइल नमरी मेल आडी क्या है मतलब यहां पर आपको चीज दिखाई दे रही है ठीक है यह कुछ स्क्रिन सूट्स हैं आपके सामने अब ओडियो सुन लेते हैं और यह स्क्रिन सूट आपको मिल जाएंगे एक पीडियाप की रूप में तो आ लेंडिंग पेज की 60% टेस्टिंग सफलता प्रोग हो चुकी है 40% इसकी टेस्टिंग बाकी है और बहुत ही जल्द यह लेंडिंग पेज हमारे पीच होगा इसमें चोटी-चोटी जितने भी जितने भी कमिया हैं वोन बाइवन करके साथ की साथ सोल कर रहे हैं और सब साथी होगा लेंडिंग पेज के बारे में थोड़ा आपको पताना चाहूंगा यह कैसे काम करेगा और कैसे साइन अप करना है कीन बातों का हमने ध्यान लखना है लेंडिंग पेज़ों पेजवार आप साइन उप करोगे तो सबसे पहले आप अपना एक यूजर नेम बनाओगे, यूजर नेम आप कुछ भी बना सकते हो, आपका सर नेम, जैमाता की, ओम, शाइं, कुछ भी आप रख सकते हो, यूजर नेम, उसके बाद आप अपना मोबाइल नमबर डालोगे, आपका एमेल आइडी डालोगे, और पास फ्रेज न आपकार है, ये छे, आठ, ये दस, अंको का हो सकता है, पास फ्रेज नमबर, ये भी टेस्टिंग में फाइनल नहीं होआ है, एक चीज़ खासकर मैं आपको बताना चाहूँगा, कि पास फ्रेज नमबर की, अगर आप भोल गए, तो रिकवरी नहीं है, जब भी आप साइन करो, तो जो आपको याद रहे, वही आप पास फ्रेज नमबर आपने बनाना है, और बैक एदन नोट करना है, थोड़ा सा ओडियो रोकना चाहूँगा, जैसे कि मैंने फर्स्ट में बोला था, कि एक पिन होगा, ठीक है, पास फ्रेज, तो मैं आपको ये ही कहना जब लेंटिंग पेज आजाए, तो जल्दी बाजी मत करना, रजिस्टेशन करने की, कहीं आप लोग जल्दी बाजी कीजिएगा, आराम से वीडियो बनाएंगे, आराम से मैं वीडियो बनाऊंगा, आप देख क्या, आराम से बनाईएगा, तूसरी बात, मेरा कहना ये ही ह बनाए न, वो एक, दो, तिन, चार भी ना बनाए और जैसे आपका मोबाइल नंबर भी ना बनाए, आपका हो सकता है बाइक, जो मोटर साइकल है, उसका नंबर हो, आपका कोई अकाउंट हो, उसके जो बीच के अकसर हो, चार्च है, वहाँ उठा सकते हो, और बहुत सारी चीजे हैं, आप अपने ATM का नंबर रख सकते हो, पीछे का बीच का चार्च है जो भी, तो ऐसा रखिए का जो याद रहे, अभी बोला है कि रीकावरी नहीं होगी, तो भाई ऐसा मत करना, और त्यान से बनाएएगा, कोई जल्दी बाजी मत कीजिएगा, अभी तो आया नह हैं, लेकिन मैं यह इसलिए बता रहा हूँ कि काफी जल्दी बाजी करते हैं, यूजर तो भाई जल्दी बाजी बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है, एक बात मैं और कहना चाहूंगा, टी सी सी अक्षेंज के अंदर, जो मेल आइडी आपने डाली हुई है, और जो मेल पे आने के बाद ये अक्षेंज पे जाएगा और हो सकता है, कोई ने कोई सरारती बंदा आपकी मेल आइडी को हैक करके आपके कोई उडा ली, तो स्कूर्टी के मामले में आपको खुद स्तरक्ष और सावधान रहना पड़ेगा, एक बात मैं दोस्तों जरूर कहना चाहू कर्वां जैसे ही लेंडंगे वैलेट आईगा और जब तक ये अक्षेंज पे नहीं जाएगा, ये कोई तब तक लेंडिंग वैलेट टो वैलेट पी तो पी, आप एक दूशरे को कयन ट्राश्पर कर पाओगे, लेकिन जैसे ही ये लेंडिंग वैलेट कम्प्लिट होने के अगसेंज पे जब यह कोईन जाएगा उसके बाद लेंडिंग वोलेट से ट्रांसपर का उप्सन हट जाएगा उसके बाद किसी भी यूजर को अगर कोईन चाहिए तो वो अगसेंज पे जाएगा डिरेक्टर वहीं से पाई करेगा अक्षेंज कि अबी सिर्भ लिष्ट दी होई है तैन अक्षेंज की सबसे पहले उसी अक्षेंज में आईगा जिसमें जल से चलता है तो ग्रेट की वों थेसेंज होगी स्योसे 5.500 कोईन में असके चेंज में रिजिस्टेगा उँगे उसके बाद जो नेक्स्ट एक्सेंज होगी उससे भी चुछी एक्सेंज होगी DCC एक इतिहास रचेगा दोस्तों जी हाँ 100% इतिहास रचेगा क्योंकि जिन लोगों को सुरुआती दोर में DCC मिला साथ उन लोगों की इसी कदर नहीं समझे लेकिन वो लोग पिज की निकल चुके हैं आज के टाइम वही लोग जिला रहे हैं जिन के पास एक भी कोई नहीं है जो अनुने सिप्यूर डेपोजिट में डाला था और अब वो कोई बाहरा है बाकि भो लोग कोई पिज की निकल चुके तरह तरह की कोईनों में काम कर रहे हैं, तरह तरह की कमपनियों में काम कर रहे हैं, इससे कोई फरक ने पड़ने वाला, इंकम के सोर्स इतने ज़्यादा हो जाएंगे, जिसे बायर की एक परकार से लाइन लग जाएगी, जी हाँ, लेंडिंग वोलेट और अक्सेंज में जान आपको घुदी अपनी स्कूरिटी रखनी है आपने मोबाइल को भी सेफ और सेक्यों रखना है तो कि हो सकता है कि आपका अपना कोई अपलाइं या फिर आपका को मितर या फ्रेंड या जानकार वह ऐपका अकाउंट है कर ले हां तो आप सो क्टे इसे लेकिन जब यह पुब वोगती हैं उसी परकार जैसे हम पेटियों मुएलेट को ले लेते हैं या फिर हम रिचार्ज को ले लेते हैं एक बार हमारे हां हैंसे फिर फिर वो वापीस नहीं आ सकता उसी परकार अगर आपके नहीं चीजे किसी फ्रेंड के साथ शेयर करकि अपनी प्राइवेट स्क्वो तो वो फिर आपके कोईन को उडा सकता है आपके कोईन के साथ चीटिंग कर सकता है निकाल सकता है तो लोग उसे सावधान रहना है तो अक्सेंस पे आने के लिए त्यार होगा लेंडिंग वालेट 60% कम्प्लिट हो चुक्या है और इसका फर्स्ट लुक हमें दिखाई दिया पहुत ही रिक्वेस्ट करने के बाद ड्वेल प्रो की तरफ से च्यार स्कीन शोट दे गए है कि हम आपको च्यार स्कीन शोट दे सकते हैं कि कैसे-कैसे आगे इस पर काम चल रहा है ताकि लोगों को विश्वास बने कि हां वास्तों में टीजीशी कोईन बन रहा है और एक अपनी उचायों तक जाने में तिल मेला रहा है तो उन्हें लोगों की वज़े से तिल मेला रहा है कि जिनके पास सबसे ज़्यादात में कोईन है उन लोगों की कोशिश की वज़े से ही एक रगर ले के आएगा और इतिहास रचेगा जी हाँ दोस्तों ये ओडियो आप उन सभी यूजर को सुना सकते हो जो टीजीशी होल्डर है टीजीशी का बहुत ही चल लेंडिंग वोल अपने प्रोपर तरीके से सेफ रहना है धन्यवाद उस्तों तो यह अपडेट थी आप सभी के सामने जो की जो लेंडिंग पेज उसका फर्स्ट लूग आप सभी ने देख लिया है मुझे काफी अच्छा लग रहा है मैंने जब राके सोरी के भी सर से बात की तह उन्होंन मैं खाटू शाम जी के चले गया था लेकिन अभी मैंने जब आके देखा गुरूप में तो मुझे अपडेट मिली मुझे बेहत कुछी हुई कि यह चार स्क्रिंशूट सेर किये और यह चार स्क्रिंशूट ही नहीं है जो लोग बोलतेते हैं कि कुछ नहीं बनने रहा है य अगर आप नेगेटिव हैं तो मैं यही वो लूगा कि यार थोड़ा सा और इंतजार कर लीजिए इतना आपने वेट किया है थोड़ा और सही ठीक है बस मैं यही कहना जाओंगा इसी उमीद के साथ अगर आपका कोई भी सवाल या सुजाव है तो मुझे कमेंट करके मातरम हस्ते रहें मुस्कुराते रहें